गुड इवनिंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GK Zone में। तो चलिए दोस्तों, आज हम देखते हैं सेट नंबर इलेवन। पहला प्रश्न है, मनरेगा योजना को पूरा करने के मामले में झारखंड का कौन सा जिला पहले स्थान पर है? तो मनरेगा को पूरा करने के मामले में चतरा जिला जो है झारखंड में सर्वप्रथम है। नेक्स्ट है, प्रथम स्थान रखता है। दूसरा है, झारखंड में स्थित त्रिकूट पहाड़ का नाम निम्नलिखित में से किस देवी या देवता के नाम पर रखा गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रह्मा, विष्णु और शिव जी। ब्रह्मा, विष्णु और शिव के नाम पर देवघर स्थित त्रिकूट पहाड़ी का नाम पड़ा है। नेक्स्ट है तेरहवा, झारखंड में साइबर क्राइम से निजात पाने के लिए निम्नलिखित में से किसके द्वारा साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी तैयार किया गया है? तो साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी जो है बीआईटी मेसरा के द्वारा तैयार किया गया है। यह cyber security policy BIC BIT Mesra द्वारा आईआईटी कानपुर के सहयोग से तैयार किया गया है। तो ध्यान रखिए, कानपुर के सहयोग से तैयार किया गया है। नेक्स्ट है, सलीमा टेटे जिसे अनसुता लकड़ा अवार्ड दिया गया है, झारखंड के किस जिले से संबंधित है? तो सलीमा टेटे जो है सिमडेगा से संबंधित है। हॉकी इंडिया के वार्षिक पुरस्कार समारोह 2021 में सलीमा टेटे को Ansuta Lakra for upcoming player of the year महिला अंडर 21 का खिताब मिला है। इन्हें एशियाई हॉकी फेडरेशन ने एशियाई हॉकी फेडरेशन ने एशिया के एथलीट एम्बेसडर दो वर्षों के लिए बनाया है। नेक्स्ट है एक सौ पंद्रहवां नंबर प्रश्न, अमृत पार्क झारखंड के किस जिले में है? तो अमृत पार्क जो है बोकारो जिले में है। नेक्स्ट है एक सौ सोलहवां नंबर प्रश्न, झारखंड के एक छात्र रूपेश कुमार ने किस नाम से एक खास डिवाइस या एप्लीकेशन तैयार किया है जिसकी मदद से किसी दुर्घटना के उपरांत नजदीक के अस्पताल, पुलिस स्टेशन में इसकी सूचना लोकेशन सहित मिल सकेगी? तो ये करंट अफेयर जो मैंने करवाया है प्रैक्टिस सेट, उसमें इसका आंसर आपको मिला होगा। इसका आंसर हो जाएगा रक्षक। रक्षक नामक ऐप झारखंड के दसवीं कक्षा के एक छात्र, ध्यान रखिए दसवीं कक्षा के एक छात्र द्वारा तैयार किया गया है, जिससे दुर्घटना स्थल के एक किलोमीटर के दायरे में सभी अस्पताल, पुलिस अस्पताल, पुलिस आसपास के रजिस्टर्ड कार चालकों को इसकी सूचना मिल सकेगी। यह device micro controller unit, sensor, GPS व एआई तकनीक से लैस है। सत्रहवां नंबर प्रश्न है, बूढ़ा पहाड़ का दौरा करने वाले झारखंड के पहले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बने। यह झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो बेसिकली बूढ़ा पहाड़ जो है गढ़वा जिले में है। नेक्स्ट है, झारखंड गठन के बाद निर्मित सबसे पहला जिला कौन सा है? तो झारखंड निर्मित होने के बाद सबसे पहला बनने वाला जिला है लातेहार। झारखंड राज्य गठन के समय राज्य में कुल 18 जिले थे। उन्नीसवां जिला है लातेहार, जो पलामू से अलग होकर 4 अप्रैल 2001 को अस्तित्व में आया। चार चार दो हजार एक।
नेक्स्ट है, पलामू का रक्सेल वंश के समय खरवार जनजाति के शासक थे। इसका आंसर हो जाएगा प्रताप धवल। पलामू के रक्सेल वंश के समय कोरबा, गोंड, पहाड़ी, किसान और खरवार महत्वपूर्ण जनजातियां थी। इसमें खरवारों की संख्या सर्वाधिक थी, जिसके शासक थे प्रताप धवल। नेक्स्ट है एक सौ इक्कीसवां, नागवंशी शासक ठाकुर एनीनाथ शाहदेव ने अपनी राजधानी कहाँ बनाया था? तो इन्होंने सतरंजी में अपनी राजधानी बनाया था। अपनी राजधानी दोईसा से स्वर्णरेखा नदी के नजदीक सतरंजी में स्थापित किया था। एनीनाथ बड़का गांव, बड़कागढ़ के राजा थे। एक सौ बाईसवां नंबर है, मिलान करना है स्मारक और उसकी विशेषता। पहला है हराडी मंदिर समूह। तो हराडी मंदिर समूह जो है ये दुर्गा व काली के प्राचीन मंदिर है यहाँ पे। दूसरा है शाहपुर किला। शाहपुर किला जो है ये मुगल कालीन स्थापत्य है, मेदिनी नगर पलामू में है, मुगल काली के स्थापत्य है ये। कोलुआ पहाड़ी जो है चतरा में स्थित है और यहाँ पे दंत कथाओं की पेंटिंग जो है प्राप्त होती है। उसके बाद तेलियागढ़ का किला, तेलियागढ़ का किला जो है मुगल सरदारों द्वारा निर्मित है। तो इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए? एक का चार, दूसरा का तीन है, तीसरा का दो और चौथा का एक, यानी हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 123, मुख्यमंत्री शैक्षणिक भ्रमण योजना की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? तो इसकी शुरुआत जो है 2017 में की गई थी। झारखंड के स्कूलों के कक्षा 6 से 12 तक के विद्यार्थियों को सरकार द्वारा दर्शनीय, धार्मिक और पर्यटकीय स्थलों का भ्रमण कराया जाता है इस योजना में। ठीक है, नेक्स्ट है दीदी बाड़ी योजना का उद्देश्य क्या है? दीदी बाड़ी योजना का उद्देश्य है राज्य में कुपोषण की समस्या को खत्म करना। इसकी शुरुआत जो है 2020 में की गई थी, जिसमें आंगनबाड़ी के माध्यम से झारखंड राज्य में कुपोषण की समस्या को खत्म करना इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट है एक सौ पच्चीसवां, झारखंड राज्य में J H I M D I के संदर्भ में कौन सा सही नहीं है? तो पहला देखिए इसका फुल फॉर्म है Jharkhand horticulture intensification by micro dripping irrigation irrigation project, ये बिल्कुल सही है। इसका उद्देश्य राज्य में टपकन सिंचाई के द्वारा मजबूत व सतत कृषि आधारित आजीविका उपलब्ध कराना है, बिल्कुल सही। इसके अंतर्गत राज्य के नौ जिले व तीस प्रखंड आच्छादित है, ये भी सही है। इजराइल के द्वारा राज्य में झिमडी हेतु ऋण उपलब्ध कराया गया है, तो ये बिल्कुल गलत है। यहाँ जापान अगर होता तो सही होता, जापान, जापान के द्वारा उपलब्ध कराया गया है। ठीक है, इसके अंतर्गत स्वयं सहायक समूह के सदस्यों एवं लीज पर लघु कृषि भूमि लेने वाले लोगों को सहयोग प्रदान किया जाता है। चलिए एक सौ छब्बीस नंबर देखते हैं।
झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार राज्य में सीमांत जोत का जोत लगभग कितना है प्रतिशत में? तो इसका आंसर है सत्तर प्रतिशत। नेक्स्ट है एक सौ सताइसवा, झारखंड एथेनॉल उत्पादन प्रोत्साहन नीति झारखंड कैबिनेट द्वारा किस वर्ष अनुमोदित की गई? इसका आंसर 2022। झारखंड एथेनॉल उत्पादन प्रोत्साहन नीति झारखंड कैबिनेट के द्वारा 21 अक्टूबर 2022 को अनुमोदित किया गया। इस नीति के तहत यदि कोई निवेशक राज्य में एथेनॉल उत्पादन हेतु उद्योग स्थापित करता है तो उसे 30 करोड़ रुपए या निवेशित राशि का 25 प्रतिशत सब्सिडी प्रदान किया जाएगा। 30 करोड़ रुपए या फिर निवेशित राशि का 25 प्रतिशत सब्सिडी प्रदान किया जाएगा। एक सौ अट्ठाईसवां है, मुंडमा यात्रा मेला की शुरुआत निम्न में से किसके द्वारा की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा मदरा मुंडा के द्वारा। सुतिया नागखंड के अंतिम राजा मदरा मुंडा ने मुंडा यात्रा मेला की शुरुआत की थी। नेक्स्ट है, गुमला स्थित हापा मुनि मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो हापा मुनि मंदिर का निर्माण जो है गजघंट राय के द्वारा किया गया था। हापा मुनि मंदिर का निर्माण जो है नौवीं सदी में, नौवीं सदी में गजघंट राय ने करवाया था। शिवदास कर्ण ने घाघरा गुमला में स्थित हापा मुनि मंदिर में शियानाथ देव के हाथों 1401 ईस्वी में भगवान विष्णु की प्रतिमा स्थापित कराई थी। एक सौ तीसवा है, Jharkhand state wild life board में कितने सदस्य होते हैं? तो इसमें 10 सदस्य होते हैं। 10 सदस्यीय Jharkhand state wild life board के पदेन अध्यक्ष होते हैं झारखंड के मुख्यमंत्री। 131 नंबर है, झारखंड में क्रोमाइट का संकेंद्रण मुख्यतः किस क्षेत्र में है? तो झारखंड में क्रोमाइट का संकेंद्रण जो है जोजू हातू में है। झारखंड के जोजू हातू जो कि पश्चिमी सिंहभूम में है, क्रोमाइट का भंडार है। क्रोमाइट की प्राप्ति मुख्यतः परिडोटाइट, सर्पेंटाइट तथा ड्यूनाइट चट्टानों से होती है। नेक्स्ट है, झारखंड में झरिया के कुमारी ओसीपी कोयला क्षेत्र और झरिया के सीता नाला कोयला क्षेत्र का विकास निम्नलिखित में से किस देश के सहयोग द्वारा संचालित है? तो यह हो जाएगा रशिया। एक सौ तैतीसवां है, झारखंड राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो झारखंड राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है 143 एच। झारखंड राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच 143 एच है, जो कि 6.50 किलोमीटर लंबा है। तथा सबसे बड़ा अगर बात की जाए तो एन एच ट्वेंटी है, जिसकी लंबाई 391.6 किलोमीटर है। मतलब जो सबसे छोटा है वो 6.50 यानी कि लगभग साढ़े छह किलोमीटर है, जबकि सबसे लंबा जो है उसकी लंबाई है तीन सौ इक्यानवे दशमलव छह किलोमीटर। एक सौ चौंतीसवां नंबर प्रश्न है, प्रस्तावित कोयल कारो परियोजना से संबंधित जिलों में कौन सा नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो इसमें सरायकेला शामिल नहीं है। कोयल कारो परियोजना कोयल और कारो नदी पर राष्ट्रीय पनबिजली निगम यानी एनएचपीसी द्वारा निर्मित किया जाना है, जिसमें रांची, गुमला और पश्चिमी सिंहभूम शामिल है।
नेक्स्ट है वन थर्टी फिफ्थ नंबर, निम्न में से किसके द्वारा झारखंड राज्य में बोकारो के कठारा व सवांग का संचालन होता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सीसीएल। छत्तीस है, Garden Reach Ship Builders and Engineering Limited के संदर्भ में कौन सा सही नहीं है? पहला है, यह इकाई झारखंड सरकार के अंतर्गत कार्यरत है, तो ये बिल्कुल गलत है। ये झारखंड सरकार के अंतर्गत कार्यरत नहीं है, बल्कि ये भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत कार्यरत है। नेक्स्ट है जलप्रपात और संबंधित राज्य। तो चलिए पहला देखते हैं कांति जलप्रपात, ये लातेहार में है। घरघरिया जो है ये जो लोहरदगा में है। प्रेमा घाघ जलप्रपात गुमला में, और आ, कौन सा बच गया, गुंगा झांझ, ये हो जाएगा गढ़वा। एक का हो जाएगा दो, दो तीन चार, दो तीन एक चार, दो तीन एक चार, ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए एक छोटा ट्रिक बताती हूँ, घर घरिया का इसका याद रख लीजिएगा, लोहा का आवाज होता है घर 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 घर, ठीक है, इस प्रकार से याद रखिए। उसके बाद कांति जलप्रपात जो है ये लातेहार में है। कांति मतलब क्या होता है, ग्लो। तो आप जब हार पहनेंगे, हार मीन्स माला, तो आप ग्लो करेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं 138, झारखंड की जनजातियों के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? पहला, देश के कुल जनजातीय आबादी का 8.3% झारखंड राज्य में निवास करती है। राज्य की कुल आदिम जनजाति में कुल जनजातीय आबादी का लगभग 3.9% है, यानी कि कुल जनजातीय आबादी का 3.9% आबादी जो है आदिम जनजाति है। झारखंड की कुल जनजातीय आबादी का लगभग 91% ग्रामीण क्षेत्र में और 9% शहरी क्षेत्र में निवास करती है। तो गलत स्टेटमेंट कौन सा है? इनमें से कोई नहीं, यानी कि सारे कथन सही है। नेक्स्ट है प्रमुख त्योहार जापाड़ संथाल जनजाति के किस अवसर पर मनाया जाता है? क्या आपने सुना है इस प्रश्न को? नहीं सुना है तो इसको अलग से लिख के रख लीजिए। जापाड़ जो है अन्न की वृद्धि हेतु मनाया जाता है। जापाड़ पर्व अगहन महीने में अन्न की वृद्धि हेतु संथालों में मनाया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 140 नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सी जनजाति स्वयं को वेद निवासी या वेदवानी कहते हैं और स्वयं को हिंदू मानते हैं? तो बेदिया जनजाति एक अल्पसंख्यक जनजाति है जो अपने नाम के साथ ये लोग बेदिया और मांझी लिखते हैं और ये स्वयं को हिंदू मानते हैं और ये वेद निवास या वेदवानी कहते हैं। आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आगे देखते हैं 141 नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? पहला, जदूर नृत्य का प्रदर्शन संथाल जनजाति के द्वारा किया जाता है, ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। नीर सुसंको इसे कहते हैं, ये सही है। यह स्त्री पुरुष का सामूहिक नृत्य, ये भी बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर है, क्योंकि ये उरांव जनजाति के द्वारा इसका प्रदर्शन किया जाता है, ना कि संथाल जनजाति के द्वारा।
142 है, निम्न में से किस पर्व को राइज बहरलक कहा जाता है? राइज बहरलक के नाम से भी जाना जाता है, तो ये हो जाएगा बहुरा पर्व। बहुरा पर्व को राइज बहरलक के नाम से जाना जाता है, जो भादो माह में कृष्ण पक्ष चतुर्थी को मनाया जाता है। यह पर्व अच्छी वर्षा और संतान प्राप्ति हेतु महिलाओं द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है 143, भित्ति चित्रकला के संदर्भ में कौन सा सही नहीं है? पहला है, यह चित्रकला में ज्यामितीय चिन्हों का प्रयोग प्रमुख रूप से किया जाता है, बिल्कुल सही है। यह चित्रकला संथाल के अनुसार इनके प्राचीन चाई चंपा से जुड़ा हुआ है। यह उत्तरी छोटा नागपुर क्षेत्र में प्रचलित है, तो नहीं, इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये संथाल परगना में अत्यधिक प्रचलित है, क्योंकि देखिए संथालों का है, संथाल परगना में ज्यादा प्रचलित है, यानी हमारा आंसर सी हो जाएगा। ये कथन जो है गलत है। नेक्स्ट है, दालमा अभ्यारण्य किस जिले में अवस्थित है? दालमा अभ्यारण्य पूर्वी सिंहभूम जिला में है। इसकी स्थापना हुई थी 1976 में और इसका एरिया है 193 वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट है, झारखंड के वर्तमान मंत्री परिषद में एस टी, एस सी और पिछड़ा वर्ग कल्याण मंत्री कौन है? दीपक बिरुआ। आगे देखते हैं, भूमिज विद्रोह के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? तो भूमिज विद्रोह जो है अठारह सौ बत्तीस तैंतीस में हुआ था, बिल्कुल सही। इस विद्रोह को गंगा नारायण का हंगामा भी कहते हैं और यह विद्रोह का विस्तार था बीरभूम में, और ये कथन जो है गलत है। इस विद्रोह को कोल विद्रोह के नेता बिंदराय मानकी का समर्थन प्राप्त नहीं था, बल्कि प्राप्त था। अगर ये नहीं हटा दे तो ये भी सही हो जाएगा। हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट है, निम्न में से किस आंदोलन में देशोद्धारक दल की स्थापना की गई थी? देशोद्धारक दल की स्थापना जो है साफा होड़ आंदोलन के दौरान की गई थी। साफा होड़ आंदोलन के जो प्रमुख नेता कौन थे? हेम्ब्रम, लाल हेम्ब्रम या फिर जिन्हें लाल बाबा भी कहते हैं। ये धार्मिक व चारित्रिक उत्थान पर बल देते थे। नेक्स्ट है 148, किस वर्ष Tata iron and steel works की हड़ताल समाप्त कराने हेतु सुभाष चंद्र बोस का महत्वपूर्ण योगदान रहा है? आंसर दिया है 128 और एक्सप्लेनेशन सेक्शन में 1927 दिया है, ठीक है, तो एक बार इसको देख लीजिएगा, 1927 होगा या फिर 28 होगा। नेक्स्ट है 149, झारखंड के कितने मुख्यमंत्री का कार्यकाल तीन वर्ष रहा है? तो अर्जुन मुंडा, शिबू सोरेन और हेमंत सोरेन, यानी कि तीन। झारखंड के आदिवासी आंदोलनकारी पोटो सरदार का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो पोटो हो के नाम से एक योजना भी चलती है, तो उस योजना का नाम और कब स्थापित हुआ था ये बताइएगा, स्टार्ट कब हुआ था। इसका आंसर फिलहाल देखते हैं पूर्वी सिंहभूम। पोटो सरदार या पोटो हो का जन्म जो है राजबासा, राज राजबासा गांव पूर्वी सिंहभूम में हुआ था। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.